यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम परित्राणाय साधूना विनाशाय च दुष्कृता धर्म संस्थापनार्थाय संभवानी युगे युगे। जी हाँ दोस्तों, कृष्ण जी का दिया हुआ ये एक श्लोक जो महाभारत में हमें नजर आता है। आज मेरा विषय कृष्ण जी है, क्योंकि कृष्ण जी ने आज जन्माष्टमी में हमें याद दिलाया है और हमें याद करना भी चाहिए कि उनके दिए हुए कुछ श्लोक, कुछ विचार इतने अमूल्य है जो आज भी जिंदगी में सार्थकता रखते हैं। हम सबके 18 चैप्टर्स, 18 दिन, लाखों लोगों का मारा जाना और महाभारत का रचना। यहाँ दोस्तों, हम कोर्ट में जब भी पहले जाते थे, अब तो नहीं रहा है, लेकिन जब भी हम जाते थे तो गीता पे हाथ रखकर हम कहते थे कि जो भी कहेंगे सच कहेंगे, यानी सच का कोई मापदंड है और वो है गीता। गीता हमारे लिए बहुत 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 अमूल्य है। फ्रेंच के एक ऑथर ने गीता को पढ़ा और उसने फ्रांस यानी फ्रेंच में उन्होंने ट्रांसलेट किया। अब पूरा देश, सिर्फ भारत ही नहीं, बाहर के कितने देश हैं, गीता का रूपांतर अपनी भाषा में करके वो इसका मूल्य, इसका सार समझ रहे हैं। तो हम भारतीय क्यों नहीं? चलिए मैं बताता हूं आपको कि 16 साल की उम्र तक जब तक वो राधा के साथ, ग्वालों के साथ और जितनी भी रास लीला उन्होंने की है, वो जब उन्होंने त्यागा तो राधा से जाते जाते उन्होंने एक ही शब्द कहा कि ये बंसी इसके बाद मैं कभी नहीं छूऊंगा। ये रहा नाम, अब कृष्ण राधा नहीं होगा, अब राधे राधे होगा। सिर्फ तेरा ही नाम दोबारा दो बार बोला जाएगा, कृष्ण राधे नहीं बोला जाएगा। कृष्ण जो थे वो थे, हम सबको मालूम है, लेकिन क्या होंगे उनके गुरु जिन्होंने समझाया कि 16 साल की उम्र के बाद में आपकी रचना इसलिए नहीं की है, महाभारत की रचना करना है आपको, आप जाओ इंद्रप्रस्थ जाओ। वो पांडव और कौरवों के बीच में गए और उन्होंने महाभारत की रचना की। जी हाँ दोस्तों, सोचिए 45 मिनट का पाठ जहां कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं कि तेरे अपने हैं वो, तेरे भाई है वो, तेरे दादा है वो, तेरे गुरु है वो, लेकिन वध तुझे करना है। और क्यों करना है? क्योंकि ये भौतिकता की बात नहीं है, ये आत्मा की बात है। और वो आत्मा का जो मूल्य है वो जब कृष्ण जी ने अर्जुन को समझाया तो महाभारत की रचना हुई। और हम हम सबको मालूम है कि महाभारत का अंत क्या हुआ। जब कृष्ण अपने पार्थ अर्जुन को ये समझा रहे थे 45 मिनट में, तो इसका इस इसे सुनने वाले मात्र तीन लोग थे। अर्जुन के अलावा अर्जुन के अलावा इसे तीन लोगों ने लाइव सुना था। एक थे संजय, जिन्हें डिवाइन विजन था या दिव्य दृष्टि थी जिसके कारण वो देख रहे थे। एक थे धृतराष्ट्र, और धृतराष्ट्र वही देखना चाहते थे जो उन्हें देखना था, यानी उनके नजरिए से कि कौरवों का क्या होगा, तो संजय से वही पूछ रहे थे। और तीसरे थे वेद व्यास। जी हाँ, वेद व्यास यानी वेद की शाला में एक वेद, एक ऋषि, और उनका नाम था कृष्ण द्वैपायन। ये तीनों अर्जुन के अलावा गीता का वाच सुन रहे थे कृष्ण जी के मुख से। तो आप ये तीन अलग अलग दृष्टि थी, अलग अलग नजरिया था। जो घटित हुआ महाभारत में हम सबको मालूम है, लेकिन जो वेद व्यास यानी कृष्ण द्वैपायन जी ने लिखा हुआ गीता का जो सार है वो हम तक पहुंचा, क्योंकि उन्होंने लिखा। कृष्ण जी उन्होंने अर्जुन को जो बोला वो तो घटित हुआ, लेकिन जो हमारे बीच में है वो कृष्ण द्वैपायन जी की गीता है, वेद व्यास उनकी है। संजय जो बताना चाहते थे वो देख तो सब कुछ रहे थे उनके डिवाइन विजन से या दिव्य दृष्टि से, लेकिन धृतराष्ट्र उन्हें वही दिखाने चाहते थे जो उन्हें उनके मतलब का था। आज का ये खास संदर्भ इसलिए कि गीता के भी तीन अलग अलग नजरिए रहे हैं। उसके बाद गीता का वर्णन तीन जगह और हुआ है। वो उन महाअनुभवों ने जिन्होंने गीता का की रचना की है अपनी दृष्टि से, मैं आज आपको वो समझाने वाला हूँ। और जैसे जैसे भाव, देखिए भाव कैसे बदलते हैं, नजरिया कैसे बदलता है, तो मैं आज आपको वो नजरिया बताने वाला हूँ जो आदि शंकराचार्य जी ने रचना की थी गीता की। और जब उन्होंने ये रचना की थी तब भोग विलास ये सबसे परे था इंसान, इंसान सब कुछ पा चुका था। तो वहाँ एक निर्वाणा प्राप्ति या फिर सन्यासी की जो जो योग होता है, उस योग को उन्होंने उस नज़रिए से देखा गीता को रचने रचते हुए, गीता को रचते हुए उन्होंने वो दृष्टि का को ध्यान में रखा। उसके बाद में ज्ञानेश्वर जी जब आए हैं, संत ज्ञानेश्वर जी जो महाराष्ट्र के संत हुआ करे हैं, उन्होंने जब गीता की रचना की तो वो उस उस टाइम पे समाज बड़ा उथल पुथल था, समाज में बड़ी विकृतता थी, तो समाज को एक भक्ति मार्ग देने के लिए गीता की रचना की थी, जो संत ज्ञानेश्वर जी की गीता में नजर आता है। जी हाँ, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी ने जो गीता की रचना की थी उस टाइम पर हमारे देश गुलामी से गुजर रहा था और गुलामी को काफ़ी साल हो चुके थे। उस संदर्भ में जब पूरे युवक कहीं और भटक सकते थे तो उन्हें कर्म का मार्ग देने के लिए बाल गंगाधर तिलक जी ने कर्म के दृष्टि से गीता की रचना की थी। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये तीन दृष्टि, ये तीन जो भाव है, ये तीन अलग-अलग व्यक्ति के रहे, जो हमें कलयुग के ज़माने में ये नज़र आता है कि दृष्टि और भाव, भाव बदलता है दृष्टि, यानी जैसा भाव है इस देश का वैसा भाव उस गीता में रचने की कोशिश की है। मैं आपको इस संदर्भ में बता रहा हूं क्योंकि जब कृष्ण जी ने अर्जुन को ये बात बताई थी महाभारत के विषय में, जब उनकी दृष्टि को बहुत साफ दर्शित किया था कि उन्हें करना क्या है, कर्म क्या करना है, उस भाव को जागरूक करता है जो ओरिजिनल हम गीता में देखते हैं। लेकिन उसके बाद जितनी भी गीता की रचना हुई है वो एक इस देश का भाव है, इस देश के भाव को किस तरह से ढाला जाए, कितना सकारात्मक किया जाए, उस नज़रिए से बाकी महाअनुभवों ने ये गीता की रचना की है। कृष्ण जी की दी हुई गीता सिर्फ हमें यही बात बताती है कि भाव को पहचानिए। आज हमारा देश जिस भाव से गुजर रहा है उस भाव को पहचानिए। 2014 के बाद में हमारा राष्ट्र चिन्ह या सोवेनियर ताजमहल नहीं है, आज गीता है। ये फ्रेंच के ऑथर अगर गीता को पढ़कर अपने भाषा में इसे लिख सकते हैं। तो सोचिए आपके बाहर के देश ये जानते हैं गीता का भाव और मूल्य दोनों। तो इसकी नैतिकता हमारे में है कि हमारे धर्म भले कितने अलग-अलग हो, हमारे विचार कितने अलग हो, लेकिन गीता यदि आप पढ़ते हैं और पढ़ लेते हैं, ये आज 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 का मैसेज है कि गीता को हमें हमारे हर घर में एक गीता होना चाहिए, क्योंकि गीता हमें सिर्फ सिर्फ धर्म का ज्ञान नहीं देता। अगर धर्म नैतिकता होता तो क्या बात है, धर्म की कभी लड़ाई नहीं होती, धर्म में कभी लड़ाई नहीं होती, मगर नैतिकता धर्म हो जाए, यही गीता कहता है। तो वैल्यूज, नैतिकता और कुछ नहीं है, वैल्यूज है। हम अपने जीवन में वैल्यूज को इतने ऊपर रखें कि हम कभी हमारा आ, मन डावाडोल ना हो, हम बेईमानी ना करें, हमारे आ, दूसरे के प्रति या दूसरे किसी धर्म के प्रति, दूसरे किसी व्यक्ति के विषय विषय के प्रति हम कभी आ, कम महसूस ना करें, कमी महसूस ना करें, और इस नज़रिए से हम ये पूरे देश को बचा सकें। ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है जो गीता में उसके सॉल्यूशन नहीं है। तो इसीलिए भी, क्योंकि आज मॉडर्न युग में बहुत सारे प्रॉब्लम है जो हम बड़े बड़े पहाड़ के रूप में देखते हैं, अगर वो साधारण भी रहे तो। तो उस दृष्टि से गीता का होना और गीता का पढ़ना, उसका वाच करना और हमारे जीवन में इसका मूल्य लेके आना, ये बड़ा अनिवार्य है। और जन्माष्टमी के इस अवसर पर मैं कृष्ण जी को याद करते हुए सिर्फ यही कहूँगा कि हर घर में गीता हो, हर घर में नैतिकता हो। जी हाँ, इतना कहकर राधे राधे।